पीजेपी की सरकार ने असंग ठिद अर्ध्यवस्ता पर आकरमन किया है और आपको गुलाम बनाने की कोशिश की जा रही है 2008 में जबर्दस्त आर्थिक तुफान है पूरी दुनिया में अमरीका में जापान में यॉरॉप में चाइना में सब जगे आया अमरीका के बैंक गिर गये कंपणिया बंद हो गए एक के बाद एक कंपणी के लाइन लग बंद हो गई यॉरॉप के बैंक गिरे मगर हिंदुस्तान को कुछ नहीं यूपिय के सरकार थी प्रधान मंत्री जी के पास गया और मैंने उनसे पूछा मुनमौन सिंग जी बताइए पूरी दुन्या में आर्थिक नुक्सान हुआ है, हिंदुस्तान को कोई असर नहीं हुआ, कारण क्या है, मनमौन सिंग जी ने का राहूल, अगर हिंदुस्तान की अर्ध्व्यवस्ता को समझना चाहते हो, तो ये समझना होगा, कि हिंदुस्तान में दो अर्ध्व्यवस्ता है, पहली असंगठित अर्द्व्यवस्ता और दूसरी संगाठित अर्द्व्यवस्ता संगाठित अर्द्व्यवस्ता में बड़ी कंपनिया नाम आप जानते हो असंगाठित अर्द्व्यवस्ता में किसान मज़ूर छोटे दुकानदार मिडल साइज कंपनिस जिस दिन तक हिंदुस्तान का असंग सिस्टम मजबूत है उस दिन तक हिंदुस्तान को कोई भी आर्थिक तुफान छो नहीं समते हैं अब आज के दिन आते हैं पिछले छे साल से बीजेपी की सरकार ने असंग अठित अर्ध्यवस्ता पर आकरमन किया है तीन बड़े उधारन तुम्हें आपको अभी दे रेता हूँ नोट बंदी गलक्ट जीएस्टी और लॉकडाउन आप ये मत सोचिये कि लॉकडाउन के पीछे सोच नहीं थी ये मत सोचिये कि गल्ती से आखरी मिनिट पे लॉकडाउन कर दिया गया है इन तीनों का लक्ष हमारी इनफॉर्मल सेक्टर को खतम करने का है प्रदान मंत्री जी को अगर सरकार चलानी है मीडिया की जरूरत है, मार्केटिंग की जरूरत है, मीडिया मार्केटिंग 15-20 लोग करते है इनफॉर्मल सेक्टर में पैसा है, लाकों करोड रुपे, जिसको ये लोग छू नहीं सकते हैं इसको ये लोग तोड़ना चाहते हैं, पैसा लेना चाहते हैं इसका नतीज़ा आएगा नतीज़ा ये होगा कि हिंदुस्तान रोजगार पैदा नहीं कर पाएगा क्यों? क्योंकि इनफॉर्मल सेक्टर नप्पे प्रतिश्ट से जादा रोजगार देता है जिस दिन इनफॉर्मल सेक्टर खतम हो गया नच्ट हो गया, उस दिन हिंदुस्तान रोजगार पैदा नहीं कर पाएगा आप ही इस देश को चलाते हो, आप ही इस देश को आगे ली जाते हो और आपके खिलाफ साजिश हो रही है आपको ठगा जा रहा है और आपको गुलाम बनाने की कोशिश की जा रही है हमें इस आकरमन को पहचानना पड़ेगा और पूरे देश को मिलकर इसके खिलाफ लड़ना पड़ेगा अजय है